नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष लांबा और मैं वेलकम करता हूं आपका InformativeHindustan यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, एयरक्राफ्ट कैरियर रखना और उनको इस्तेमाल करना एक मुश्किल और महंगा काम है। आपके पास बहुत ही जबरदस्त एक्सपर्टीज होनी चाहिए एयरक्राफ्ट कैरियर को ऑपरेट करने के लिए। क्रू की ट्रेनिंग भी जबरदस्त होनी चाहिए, क्योंकि एयरक्राफ्ट कैरियर पर गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती। एक तो इंसान की जान का भी खतरा होता है और एक छोटे से एरिया में आपको फाइटर जेट को लैंड और टेक ऑफ करवाना होता है। कहने का मतलब यह है कि यह काम आसान नहीं, बहुत ही मुश्किल होता है। इंग्लैंड के पास अभी दो एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, H M S Queen Elizabeth और दूसरा H M S Prince of Wales. काफी टाइम तक इंग्लैंड की नेवी बिना एयरक्राफ्ट कैरियर के ही ऑपरेट करती रही। उसके बाद फिर इनके पास पहले H M S Queen Elizabeth आया और फिर H M S Prince of Wales. लेकिन इन दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर के ऑपरेशन में काफी प्रॉब्लम आ रही है। पिछले साल ही H M S Prince of Wales ने अमेरिका जाना था वहां की नेवी के साथ एक्सरसाइज करने के लिए, लेकिन ये सिर्फ 24 घंटे बाद ही अपने पोर्ट पर वापस आ गया, क्योंकि इसके अंदर बहुत से ऐसी प्रॉब्लम आ गई थी जिनको एड्रेस करना बहुत जरूरी था। कुछ ऐसे फॉल्ट आ गए जिनको ठीक किए बिना H M S Prince of Wales Atlantic के दूसरे कोने तक नहीं जा सकता था, तो वहां जाकर एक्सरसाइज का तो कोई मतलब ही नहीं बनता। इसलिए Royal Navy ने यह फैसला लिया कि प्रिंस ऑफ वेल्स को वापस अपने पोर्ट के अंदर लेकर आएंगे, पहले इसको रिपेयर करेंगे और फिर इसको किसी मिशन पर भेजेंगे। इससे यह साबित होता है कि आपके पास एयरक्राफ्ट कैरियर का आ जाना काफी नहीं होता, आपको इन्हें अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना होता है। रशिया के पास जो एयरक्राफ्ट कैरियर है वो कई सालों से पोर्ट के अंदर बंद पड़ा हुआ है। रशियन उसको अपग्रेड भी कर रहे हैं, उसकी ओवरहॉलिंग भी कर रहे हैं, लेकिन 2017 से वो रशियन नेवी के किसी काम का नहीं है और वो एक व्हाइट एलिफेंट की तरह रशियन नेवी का बजट खा रहा है। वैसे तो दुनिया की बहुत सी नेवीज के पास एयरक्राफ्ट कैरियर मौजूद है, किसी के पास एक है तो किसी के पास दो, लेकिन इस टाइम यूएस नेवी के पास 11 एयरक्राफ्ट कैरियर है। यूएस नेवी का इन एयरक्राफ्ट कैरियर को इस्तेमाल करने का एक्सपीरियंस दुनिया की किसी भी नेवी से ज्यादा है। खैर, अपने टॉपिक पर आते हैं। ये जो Royal Navy का प्रिंस ऑफ वेल्स है, इसमें दिसंबर 2020 में फ्लडिंग का मामला सामने आया। इस फ्लडिंग के कारण इसका high voltage electric propulsion system damage हो गया था। इसमें लगे हुए दो Rolls Royal marine gas turbine खराब हो गए थे, साथ ही इसमें लगे चार डीजल इंजन में प्रॉब्लम आ गई थी। इसके ऊपर जो एयरक्राफ्ट ऑपरेट होते हैं एफ थर्टी फाइव बी, उनमें वैसे ही बहुत सारी प्रॉब्लम है। कुछ दिनों पहले इंटरनेट पर एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें हमने देखा है कि एक F thirty five B aircraft landing के टाइम क्रैश हो गया था और ये सेम एयरक्राफ्ट इस टाइम Royal Navy यूज कर रही है अपने एयरक्राफ्ट कैरियर पर। तो इससे आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि ना सिर्फ Royal Navy के इन दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर में प्रॉब्लम है, बल्कि इनके ऊपर से इन्होंने जो एयरक्राफ्ट ऑपरेट करने हैं एफ थर्टी फाइव बी, उसमें भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। पेपर के ऊपर तो Royal Navy के पास दो एयरक्राफ्ट कैरियर मौजूद हैं, लेकिन क्या वो ऑपरेशनल है? क्या किसी वॉर में ये दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर पार्ट ले सकते हैं? मुझे तो नहीं लगता कि इस टाइम ऐसी सिचुएशन में जहां पर एफ थर्टी फाइव बी एयरक्राफ्ट में भी प्रॉब्लम है, इन दोनों एयरक्राफ्ट कैरियर में वैसे ही बहुत प्रॉब्लम चल रही है, तो Royal Navy इनको किसी कॉम्बैट मिशन पर भेजेगी। इस साल इस प्रिंस ऑफ वेल्स के हवाले से कुछ और न्यूज आ रही है जिसमें यह बताया जा रहा है कि इस एयरक्राफ्ट के कुछ पार्ट को रिमूव कर दिया गया है, जैसे इसके जो फ्लाइट एलिवेटर हैं उनको रिमूव कर दिया गया है। ये फ्लाइट एलिवेटर वो होते हैं जिससे एयरक्राफ्ट को डेक के ऊपर लाया जाता है, क्योंकि फाइटर जेट को डेक के ऊपर नहीं रखा जाता, इनको एयरक्राफ्ट कैरियर के अंदर हैंगर बेस बने होते हैं उनमें रखा जाता है। जब इन फाइटर जेट को फ्लाई करना होता है तो सिर्फ उस टाइम इनको फ्लाइट डेक के ऊपर लेकर आया जाता है। बाकी टाइम इनकी सेफ्टी के लिए इनको अंदर ही रखा जाता है। तो प्रिंस ऑफ वेल्स के एलिवेटर को रिमूव कर दिया गया है। न्यूज के अकॉर्डिंग इस एयरक्राफ्ट को रिपेयरिंग के लिए लगभग 30 मिलियन यूएस डॉलर की जरूरत होगी और कई महीनों तक ये डेक यार्ड के अंदर ही रहेगा। उम्मीद है कि 2023 के लास्ट तक इसकी रिपेयरिंग पूरी हो जाएगी। उसके अलावा इन Aircraft Carrier की प्रोटेक्शन के लिए Royal Navy जो टाइप 45 क्लास के डिस्ट्रॉयर साथ भेजती है, उनका भी कुछ हाल ऐसा ही है। एक टाइम था जब इंग्लैंड अपनी नेवी पावर के लिए जाना जाता था। लंबे टाइम तक इंग्लैंड ने दुनिया पर राज किया, उनको लूटा सिर्फ अपने नेवल पावर के कारण। और आज इंग्लैंड का जो फ्लैगशिप जहाज है उसके हालात ही खराब हैं, उसे वो 24 घंटे के लिए भी अपने पोर्ट से बाहर नहीं निकाल सकते। उसकी प्रोटेक्शन के लिए जो डिस्ट्रॉयर साथ चलते हैं उनके हालात भी इतने अच्छे नहीं है कि उसे प्रोटेक्ट कर सकें। जैसे कि ये जो टाइप 45 क्लास के डिस्ट्रॉयर हैं, इनका अवेलेबिलिटी रेट सिर्फ 17% है। 2021 में इन 6 डिस्ट्रॉयर में से 5 आउट ऑफ सर्विस थे। सिर्फ एक ही टाइप 45 क्लास डिस्ट्रॉयर था जो ऑपरेशनल था। इससे पता चलता है कि किसी कंट्री के पास सिर्फ Aircraft Carrier आ जाना इंपॉर्टेंट नहीं होता, उनको ऑपरेशनल रखना सबसे बड़ा टास्क होता है। आज के टाइम जिस तरह से नेवल वॉरफेयर चेंज हो रहा है उस हिसाब से इन शिप्स को ज्यादा पावर की रिक्वायरमेंट होगी। लेकिन इस टाइम Royal Navy के शिप्स में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो लॉस ऑफ पावर की ही है। इनमें फ्लडिंग हो जाती है जिससे इनके प्रोपल्सन सिस्टम डूब जाते हैं और ये शिप्स अपने अलग अलग इक्विपमेंट को पावर नहीं दे सकते। इस टाइम पर यूएस और इंडिया ने अपने शिप्स पर डायरेक्ट एनर्जी वेपन लगाने शुरू कर दिए हैं और Royal Navy के हालात ऐसे हैं कि वो इन डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम के बारे में सोच भी नहीं सकते। उनके लिए अपने फ्लैगशिप जहाजों को ऑपरेशनल रखना ही एक बड़ी चुनौती है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आप अपनी राय हमें comment बॉक्स में जरूर दें। अगर वीडियो जरा से भी पसंद आए तो लाइक कर दें और प्लीज हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद।